हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमारे इस ई स्कूल के वर्ड पावर सीरीज से लगातार जुड़े हुए हो, अपनी वोकेबलरी इंप्रूव कर रहे हो और जितने भी सेशंस हुए हैं आप सबको नोट कर रहे हो, उनको रिपीट कर रहे हो। और इस तरीके से मुझे पूरे पूरा विश्वास है कि आने वाले समय में आपके पास में वोकेबलरी का एक बहुत बड़ा स्टोर होगा। तो इम्प्रूव अपने आप को इम्प्रूव करते रहिए। आने वाले कॉम्पिटिशन्स में मैं विश्वास दिलाता हूं कि आपको किसी तरीके की वोकेबलरी को लेकर के कोई परेशानी नहीं होगी। तो इसी उम्मीद के साथ में आज एक नए सेशन के साथ शुरू करते हैं। मैं आपको सिखाने जा रहा हूं पाँच मिनट में पांच शब्द, five words in five minutes. और हमारे आज के पांच शब्द हैं exude, harangue, laconic, mendacity and hoodwink. तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट वर्ड से। एक्ज्यूड एक वर्ब है, इसका अर्थ होता है, इसके देखिए दो अर्थ होते हैं। एक तो होता है रिसना, पानी का रिसना हो गया, टपकना हो गया, वो एक्ज्यूड होता है। इसके अलावा इसका एक अर्थ होता है प्रदर्शित करना, प्रदर्शन करना, है ना। To display conspicuously is also exude, या फिर इसको कह सकते हैं to smell, to produce smell और लिक्विड फ्रॉम इनसाइड। तो दो इसके मीनिंग होते हैं। इन दोनों को सेंटेंसेस में देखते हैं। The CM exuded confidence regarding his fellow members of assembly. मतलब जो मुख्यमंत्री है उन्होंने अपने जो सदस्य थे असेंबली के उनको लेकर के आत्मविश्वास दर्शाया। एक और meaning, the plant, this plant exudes fragrant liquid. ये जो प्लांट है ये एक बहुत ही सुगंध वाला लिक्विड जो है वो इससे निकलता है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, हरेन। इसमें देखिए स्टूडेंट्स, ये जी का साउंड है, ये साइलेंट रहता है, हरेन बोलेंगे इसको। ये एक वर्ब है, क्रिया, जिसका अर्थ होता है उग्र भाषण देना, ऐसा भाषण देना जिससे जो जनता है वो अग्रेसिव हो जाए। To speak forcefully and angrily in public, इसको आप डायट्राइब भी बोल सकते हैं। याद रखना कि हरेन समबडी होता है, अगर यूज करेंगे तो हरेन समबडी होगा। तो इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। He went up to the stage and harangued the young followers. मतलब वह स्टेज पर गया और उसने अपने युवा जो अनुयायी थे उन सबको एक उग्र भाषण दिया। देखिए हरेन जो है ये एक नाउन भी होता है जो उग्र भाषण के लिए यूज होता है, मतलब an angry and forceful speech to criticise somebody harangue होता है। मतलब he delivered a harangue on the stage, उसने स्टेज पर एक उग्र भाषण दिया। अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है लकॉनिक। लकॉनिक एक एडजेक्टिव है, विशेषण है, जिसका अर्थ होता है संक्षिप्त, शॉर्ट, टर्स जिसको बोलते हैं, और सारगर्भित हो गया। कई बार ये रूखेपन के साथ में जो जब हम शॉर्ट में रेस्पॉन्स देते हैं तो वो भी लकॉनिक रेस्पॉन्स होता है।
मतलब इसको हम आप कह सकते हैं using only a few words to say something. इसको concise to the point that seems rude. ठीक है, तो ये इसके अर्थ होते हैं। कंसाइज और टर्स भी आप नोट कर लीजिए। इसको एग्जाम्पल में देखते हैं। He is usually laconic at his work place. वह अपने कार्यस्थल पर, अपने ऑफिस में बहुत ही शॉर्ट में बातें करता है, मतलब शॉर्ट रिस्पॉन्सेज देता है। एक और सेंटेंस देखते हैं। She gave very laconic replies in the meeting. उसने मीटिंग में बहुत ही शॉर्ट जो रिप्लाईज थे वो दिए। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, मंडासिटी। मंडासिटी एक नाउन है, इसका अर्थ होता है झूठ या असत्य। The act of not telling the truth is mendacity. इसको लाइंग बोल सकते हैं, अनट्रुथफुलनेस भी इसका मीनिंग होता है। इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। He was accused of mendacity. उस पर झूठ का आरोप लगाया गया। एक और example, mendacity is ubiquitous in present politics. वर्तमान जो राजनीति है उसमें असत्य सर्वव्यापी है। पॉलिटिक्स में आपको असत्य हर जगह दिखेगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वर्ड हुडविंक। हुडविंक एक वर्ब है, क्रिया, जिसका अर्थ होता है किसी को धोखा देना, किसी के साथ चालाकी करना, to trick somebody, to beguile और टू बैम्बुजल। इसको स्विंडल भी कह सकते हैं। ये हुडविंक के सिनोनिम्स हुए। एक बात और याद रखना कि hoodwink somebody into doing something होता है, मतलब हुडविंक समबडी होगा, उसके बाद में इनटू लगेगा और इनटू के बाद में जो वर्ब आएगी वो आईएनजी के साथ में लगेगी। इसको एग्जांपल में देखिए, आप समझ जाएंगे। He was hoodwinked into buying an illegal land. मतलब उसको एक इलीगल लैंड, गैर कानूनी जम-, जमीन खरीदने उसने खरीदी, जिसके लिए उसको धोखा दिया गया, मतलब धोखे से उसको गलत जमीन दिला दी गई। तो हुडविंक इनटू हो गया और उसके बाद में बाइंग आया है, तो ये आईएनजी फॉर्म इसके बाद में आती है। एक और example, he is an expert lawyer, it is difficult to hoodwink him. वह एक बहुत ही एक्सपर्ट लॉयर है और उसको धोखा देना बहुत मुश्किल है। तो स्टूडेंट्स, ये थे हमारे आज के पांच शब्द। उम्मीद करता हूँ आपको ये अच्छे लगे हैं, आप इनको नोट करोगे और रिपीट भी करते रहोगे। तो with a hope for a bright future, I wish you all good luck and safe future. Thank you very much.